नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल में स्वगत हैं दोस्तों आज मैं बहुत ही यूजफूल वीडियो लेके आई हूँ दोस्तों अनन्त का सुत्र या अनन्त का जो धागा होता है या अनन्त जो होता है वो कैसे बनाया जाता है यह मैं आज के वीडियो में दिखाने ज चलिए इसके लिए हमें बस एक या single color में बनाएंगे, तो एक color का धागा और नहीं तो डबल कलर का धागा लेके मैं आज बना रही हूं और डबल कलर मैं इसलिए ले रही हूं क्योंकि आप लोग को समझने में आसानी होगा तो चलिए और हम धागा कैसे लेना है और कितना लेना है यह देखते हैं तो यह एक पीला धागा है और लाल है इस दोनों धागा को अगर छोटे बच्चे के लिए बनाना है तो लंबाई बस इतना ही रखना है अगर हम छोटे बच्चे के लिए बनाते हैं, तो हमें बस इतना एक हाथ का ही नाप का धागा लेना है, और धागा कम से कम आठ तहका होना चीए, क्योंकि ये पतला है, अगर मोटा धागा लेंगे, तो दो ही लेना है, और अगर ये पतला ऐसा पतला धागा है, तो हमें आठ तह का धागा है अब हम इसको बराबर में काट लेंगे देखें दोस्तों यह 8 तह का धागा है यह 4 पीला है और 4 लाल है तो अब हम अगर छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो बस यह जो लंबाई है इधर फोल्ड साइड का जो लंबाई है उसको हमें चार उंगली तक ह चार उंगली के बाद धागा को हम ऐसे पकड़ेंगे और जैसे यह लाल है और यह पीला है दो कलर का मैं आप लोग के समझने के लिए बना रहे हैं तो आप इसको सिंगल कलर में भी बना सकते हैं पर जब गांठ आएगा तो आपको सिंगल कलर में उतना समझ वे नहीं तो अब ये जो धागा है लाल वाला उसको हम ऐसे उंगली में लपेट लेंगे और उंगली को उल्टा करके बाहर निकाल लेंगे और धागा को ऐसे पकड़ लेंगे ऐसे पकरना है धागा को पकरके अब जो ये पीला वाला धागा है इसको हम फिर से वैसे ही लपेट कर ऐसे लाएंगे और इसको खेच देंगे फिर हम उंगली बाहर निकाल लेंगे और इसको ऐसे घुमा देंगे घुमाने के बाद अब जो ये लाल वाला धागा है इसको फिर से उंगली में लपेट लेंगे और इसको लपेटने के बाद ऐसे अंदर से निकाल के फिर से इस पीला वाला रिंग के बाहर कर लेंगे करने के बाद इसको ऐसे पकड़ लेंगे और पकर के पीला वाला को खेच देंगे तो इससे हमारा ये एक गांठ बना है इस तरह से हमें 14 गांठ बनाना है एक अनंत के धागा में 14 गांठ होता है तो हमको इसी करम से 14 गांठ लगाना है फिर हम ये लाल वाला को ऐसे थोड़ा खीच लेंगे और अब ये उंगली में हमारा पीला धागा है और अब धागा को बाहर निकाल लेंगे फिर लाल धागा इसमें लपेट देंगे अब ये रेड रिंग हो गया है अब हम इसमें यह यलो वाला ढगा को लपेट के और इस रिंग के अंदर से ऐसे निकालेंगे और फिर लाल धागा को ही खिचेंगे ये दो धागा है और देखिए एक बड़ा है और एक छोटा है अगर हम ऐसे धागा रहे तो अब हमको कौन सा धागा लपेटना है ये याद नहीं रहेगा तो जोल बड़ा है न धागा उस धागा को उंगली में ऐसे वापस लपेट देंगे और लपेट के फिर उसी क्रम में हम बनाएंगे और लाल जब धागा लपेटेंगे तो पीला वाला धागा को खीचेंगे पीला वाला को खीचे ये गाठ बन गया हमारा अब इसी तरह फिर से मैं दिखा रही है देखिए अब ये पीला वाला बड़ा हो गया है और लाल वाला छोटा हो गया है अब हम पीला वाला को वापस से उंगली में ऐसे लपेट देंगे लपेट के फिर लाल वाले को खिच देंगे तो फिर अब हम जब उंगली निकालेंगे तो फिर हमारा लाल वाला धगा बड़ा हो गया है अब लाल वाला को लपेट देंगे इसी क्रम में हमें 14 गांठ बनाना है देखिए दोस्तों अब हमारा इसमें टेरह आट बन चुका है तो अगर बच्चा छोटा है पांच साल से चोटा है तो उस बच्चे को टेरह गांठ का ही अननत बर और 59 Son पांच साल है तो हम 14 गांठ का भाहनाती हैं तो यह जो मैं अननत बना रहे हैं तिंस से सारे 3 साल की बच्चे के लिए बना रही है तो इसमें 13 गाथ हो आएए अब हम ये गाथ को कैसे गिनना है ये देखते हैं इसलिए हम 2 कलर में बनाए हैं जो गिनने में हमको आसानी होगा तो देखे अब हम गिनते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारख, बारख, और एक पीला वाला धागा को अभी हम खेचेंगे तो तेरा बन जाएगा एक अनन्त में चौदा गाट होता है पर छोटे बच्चे के लिए तेरा गाट का ही अनन्त बनता है तो देखए हमारा ये अनन्त बनके त्यार हो गया है एक हाथ का धागा हम लिए थे और ये इतना बरा बनके रह गया है आधा हो जाता है और ये चार Se Paus साल के बच्चे के लिए तिन चार साल के बच्चे के लिए लिए काफी है लंबा तो यह हमारा अनन्त बन गया है, अब हम आपको सिंगल कलर में दूसरी बार बताती हैं, वो ध्यान से देखिए, यह अनन्त हमारा बन के तियार हो गया है, तो इस अनन्त को हाथ में बांते कैसे हैं और पहनते कैसे हैं, यह भी मैं आपको बताऊंगी, पहले तो इसका पूजा होगा इसका पूजा का बहुत बरा बिधान होता है यह एक गाट का अलग अलग दवान का पूजा होता है इसमें और इस अनंत को साल भर पहना जाता है देखिए दोस्तों अब हम बड़े के लिए बनाने जा रहे हैं तो इसके लिए मैं यह 24-25 इंच का दागा ले चुके हैं रहे हों सिंगल कलर में और मोटा धागा में कैसे बनता है आनंत यह देखते हैं यह मोटा धां धागHH है ओर डबल है ऐसे डबल करके लेना और यह फोल्ड वाला जो साइड है वह अपने लेफट हाथ में रहेगा वाही हाथ में रहेगा और यह-उ दो खुला सैड ए यह सिंगल कलर के दागा में फोल वाले साइड को चार से पांच इंच तक छोड़ देंगे ऐसे उंगली से नापे तो पांच से छे उंगली छोड़ने के बाद अब यू यह दो धागा है उसको पहला धागा को ऐसे उंगली में लपेटना है और जहां से हम लपेटना चालू किये हैं वहीं पर खतम करना और उंगली को बाहर निकाल लेना है इस तरह से रिंग जैसे बना के उंगली निकाल लेंगे तो हमारा रिंग जैसा बन जाएगा और धागा को ऐसे ही पकरना है, पकर के रखना है, धागा छोड़ना नहीं है नहीं तो नहीं बनेगा, अब ये दूसरा धागा को हम ऐसे फिर से उंगली में डालेंगे, और ऐसे निकाल लेंगे इस रिम से, एक बार मैं फिर दिखा हही हूं, देखिये कैसे करना है और इसका गाठ कैसे बनाना है इस तरह से 4-5 उंगली तक हमको बोलड वाले सैट से धागा को छोड़ देना है अब ये दोनो धागा को ऐसे उंगली से दवा के रखना है और एक को उंगली में ऐसे लपेट लेना है और लपेट के इस चुटकी में पकड़ लेना है हमको पकर के अब इस उंगली को हम बाहर निकाल लेंगे निकालने के बाद धागा को ऐसे घुमा देना है पकर के रखना है और फिर दूसरा धागा से फिर से हमको उंगली में ऐसे रिंग जैसे बना के यह पहला रिंग से इसको अंदर ले लेना है और लेके इस तरह से दूसरे उंगली से इसको पकड़ लेना है और यह जो धागा है पहले वाला उसको खीच लेना है अभी आप पकर के ही रखिए नहीं तो अभी गाठ नहीं बना है खुल जाएगा अब फिर से उंगली निकालने के बाद हम ऐसे पलट देंगे इसको पलट के और फिर दूसरे वाले धागा को देखिए इसमें एक बड़ा और एक छोटा हो गय है इस तरह से धागा बड़ा चोटा हो गया है अब जो यह बड़ा वाला धागा है उस धागा को हम उंगली में ऐसे लपेट लेंगे और फिर इसको और सब उंगली से दवा देंगे और दूसरे धागा को खीच देंगे तो यह हो गया हमारा पहला गांठ बनाए अब यह दोनों धागा इस तरफ से है तो हमको फिर से उंगली यहीं डालना है और जो बड़ा वाला धागा है यह जो बड़ा वाला धागा है उसको हमको उंगली में लपेटना है बड़ा वाला धागा को फिर से उंगली में लपेट के उसी क्रम में हम इस रींग के अंदर ले जाएंगे और फिर दूसरे धागा को खिच देंगे फिर उंगली को बहार निकालेंगे और धागा को घुमाते हुए इसमें जो बड़ा वाला धागा है उस धागा को हम ऐसे उंगली में फिर से लपेट के इस रींग के अंदर से डाल के फिर से दूसरा धागा खिच देंगे इसी क्रम में हमें 14 गाठ लगाना है यह चार वार करेंगे तो हमारा दो गाठ होगा इस तरह से हम फिर से यह धागा लेंगे बड़ा वाला जो धागा है उसको उंगली में उंगली के चारो तरफ घुमाते हुए ऐसे फिर से सामने से लाके इस रींग के अंदर डाल देंग दाल कर फिर यह धागा को ऐसे पीछे दूसरे उंगली से पकड़ लेंगे और इसको एकदम चिपका के ऐसे खीच के इसको खीच लेंगे तो हो गया हमारा गाठ इधर से तीन गाठ हुआ है अब दूसरे तरफ का धागा खीचेंगे तो इधर तीन गाठ होगा इधर दो ही तो एक गाठ बनाने के लिए हमको दो वार प्रोसेस करना पड़ता है तब एक गाठ बनता है हमारा इस तरफ से दो ही गाठ बना है एक और दो और इस तरफ से तीन गाठ बना है तो एक गाठ बनने के लिए हमको दो वार प्रोसेस करना पड़ता है तो एक गाठ बनता है और कि इसी किसी वीडियो में बहुत जोनों ने ऐसे ही गांट ऐसे सिंपल गांट लगा लगा कि दिखाया है तो दोस्तों वह ऐसे अनंत न बनाए वह बिल्कुल गलत है अनंत का प्रोसेस यही है एक ही धागा से और एक ही घांट से गांट बढ़ते रहता है बार बार अलग अलग नहीं बनता है तो अब हम धागा को इस तरफ से नहीं करेंगे इस तरफ से जिस तरफ से हमारा यह दोनों धागा है उस तरफ से ही धागा को उंगली में गुमाएंगे इस तरफ से करेंगे तो हमारा गांट उल्टा हो जाएगा तो इस तरह से यह दोनों धागा इधर है लपेट के वापिस इस रिंग से हम धागा को अंदर करके और ऐसे सब उंगली से दवा के और दूसरे वाले धागा को खिच देंगे तो बन गया हमारा तीन गांट इधर और इधर भी तीन ही है अब चौथा बनाने के लिए हमें इसी तरह से डबल प्रोसेस करेंगे तो चौथा गांट बनेगा इसी तरह क्रमसा बार बार हमको चौदा गांट है तो 28 बार हमको करना है ऐसा तो हमारा चौदा गांट बन जाएगा यह गांट बनाना समझने में थुरा मुस्किल है पर आप वीडियो को धीमे करके देखेंगे तो आसानी से बना लेंगे देखें हमारा अनंत बन गया है अब हम एक चीज और बता रहे हैं जैसे कि यह दो धागा में से एक धागा को हम ऐसे लपेट दी और इसको खीचेंगे यह नहीं खीच रहा है देखें यह क्यों नहीं खीच रहा है क्योंकि हम दूसरे साइड वाले धागा को उंगली में लपेट लिए इसलिए यह खीच नहीं रहा है तो हमें यह ध्यान रखना है कि जो भरा और छोटा है जैसे यह धागा मेरा बरा है और यह छोटा है तो भरा वाला धागा को ही लपेट ना है छोटे वाले को नहीं लप कषाए कषाए की शेटिट लें और बाद आध द्यूसथा दागा कि चन्के तो गांट बने गा तो इस तरह से बड़्य को ले के फिर ऐसे मेलि लट लंगे उगली में और तो निकाल लेंगे कि दूसरे दागा को कि चन्ट के इस तरह से ए अनन्त बन क्या गया अब हम गिनते हैं, हमारा गाट 14 हुआ है या नहीं? तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँट, छे, साथ, हाट, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चोदर अब इधर से देखते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँट, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चोदर तो हमारा अनंत बनके तियार हो गया है, अब जो छोटा वाला धागा है, उसको खीच के हम इसको बराबर कर लेंगे और देखिए, जो अनंत का, यह हमारा चोदर गाठ पूरा कम्प्लेट है, और यह पीछे वाला भी एकदम बराबर धागा है, जब हम लिये थे तब भी बराबर था, और जब हमारा अनंत बनना खतम हो गया है, तो भी यह बराबर है, अगर यह बरा छोटा है, तो हमारे गा गाठ जादा हो गया होगा, या तो एक तरफ जादा, एक तरफ कम होगा, अगर पीछे का यह दोनो धागा अगर हमारा बराबर नहीं है, तो यह अनंत का जो 14 गाठ है, उसमें हमारा गरबरी है, यह समझना है, यह हमारा पीछे का धागा देखिए, इस अनंत में हमारा बरा तो देखिए इतना सा चोटा बड़ा है यह हमारा धागा चोटा बड़ा नहीं गांट में गरवरी नहीं है यहां पर थोड़ा सा हलका आगे पिछे हो गया होगा और यह खुल गया है इसलिए हमको लगड़ा है तो हम इसको बरावर कर देंगे काट के पर जादा का डिफरेंस रहे इतना चोटा बड़ा अगर धागा है तो हमारा गांट में गरवरी है यह समझना है गांट के तो इसको भी बरावर कर सकते हैं पर इसको बरावर नहीं करना है तब हमको गांट ध्यान से गिनना है अब हम गांट गिन लेते हैं और गांट को गिनन है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और ये इस तरह से हमारा ये मोटा धागा का, दो धागा का ही अनंतवन के तियार है ऐसा मोटा धागा अगर लेंगे तो मजबूत धागा लेना पड़ेगा क्योंकि ये साल बर पहनना पड़ता है तो हमको मजबूत धागा ही लेना चाहिए और Synthetic धागा नहीं लेना चाहिए उससे गांट नहीं रहता है मजबूती में खुल जाता है बारवा तो कॉटन का ही धागा मजबूत धागा ले क्योंकि सालवर बांद के रखना है हमको और एक एक गांट ऐसे गांट बांद बांद के अनन्त नहीं बनता है ऐसे अलग अलग गांट बांद के ऐसा अनन्त नहीं बनता है यह जो प्रोसेस है अनन्त इसी प्रोसेस से बनता है देखिए हमारा दो तरह का यह दो कलर में रंगीन है और यह सिंपल सफेद कलर का है और एक ही धागा मोटा धागा से बना है इस तरह का अगर पतला धागा भी हमारे बड़े आदमी का 14 गाट का अनंत है तो इसी तरह से अनंत बनाईए इनका पूजा बहुत विदिविधान से होता है इनका 14 गाट का अलग अलग भगवान का पूजा होता है और इसको साल भर पहने से बहुत ही पुन्य मिलता है तो धन्यवाद दोस्तों मेरा पूड़ा वीड बड़े अर्ब पूजा गे से नंत को लेना है और इसको धागे को ऐसे दोने उंगली में फसा के ऐसे बड़ेंगे असे कर ले लेना है इसके बात पीर हम इस छोड को इसमें डाल देंगे जाग और डाल के असको खेच ले नहीं इस तरह से हमारा बंदेगा हाथ पर हमलोग बाजु बंधू कर सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तों मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए मेरे चांब को लाइक सेर और सबस्क्राइब जरूर से जरूर करें हाप लोगा बहुत बहुत गन्यवाद